नमस्कार आप देख रहे हैं कभीर न्यूज मैं हूँ आपके साथ रिचा कमल खबरों की शुरुआत करने से पहले नजर हेडलाइन्स पर एम्स में भरती जेटली की हालत नाजूक राश्पती समेथ बीजेपी के दिगज देता पहुचे मिलने HBTU के एक छात्र ने इमारत बनाने वाली बनाई पारदर्शी कंक्रीट हमेरपुर जिले की बेतवा नदी तथा यमुना नदी का जलिस पर बढ़ने से लोग भैबीत बिहार में एक विधाय के घर से AK-47 ड्राइफल बरामत और अब खबरेविस्तार से BJP के वरिष्ट नेतात था पूर्व केंद्री विक्त मंतरी अरुण जेटली लंबे समय से बिमार चल रहे हैं 9 अगस्त को उन्हें एम्स में भरती कराया क्या था विशेशक डॉक्टरों की टीम उनके उपचार पर नजर रख रही है वे ICU में हैं एम्स ने 10 अगस्त के बाद से उनके स्वास्त की स्थिति को लेकर कोई बुल्टिन जारीन नहीं किया है जेटली के फेफलों में पानी जमा हो रहा है जिसकी वज़े से उन्हें सास लेने में दिक्कत आ रही है यही वज़े है कि डॉक्ट्रों ने उन्हें वेडिलेटर पर रखा है जानकारी के अनुसार शुकरवार देररात केंद्री ग्रह मंत्री अमित्स शा और केंद्री स्वास्त मंत्री हर्श वर्दन भी अरुन जेटली का हाल जानने के लिए एम्स पहुंचे शाए एक घंटे से अधिक समय तक एम्स में मौझूद रहे इससे पहले शुकरवार सुबर राश्पती रामनाद को विंतो शाम को उत्तरप्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदितिनाद भी अरुन जेटली से मिलने एम्स पहुंचे थे डॉक्टरों के मुताबिक जेटली को सौफ्ट टिशू सरकोमा है जो एक प्रकार का कैंसर होता है जेटली पहले से डाइबटीज के मरीज है उनका किड़नी ट्रास्प्लांट हो चुका है सौफ्ट टिशू कैंसर की भी बीमारी का पता चलने के बाद वे इलाज के लिए अमेरिका भी गय थे उन्होंने मोटापे से छुटकारा पाने के लिए बेरियेट्रिक सरजरी भी करा रखी है जानकारी के अनुसार बता दें कि दिल्ली विश्विद्यालय से छात्र नेता के रूप में राजनीतिक करियर की शुरुआत करने वाले जेट्ली सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ट वकील भी है मोधी सरकार के पहले कारकाल में वित्त मंत्राल है समभलने वाले जेटली स्वास्त कार्णों से मोधी सरकार में शामित नहीं हुए जेटली अटल बिहरी बाजपई सरकार में भी केंद्री मंत्री रह चुके है आपने कहवत तो सुनी होगी कि अगर किसी भी काम को करने की ठान लो तो वे जरूर पूरा होता है फिर उसमें चाहें कितनी भी रुकावट क्यों ना है इस कहवत को सच कर दिखाया है कानपूर के एक चात्र ने इस चात्र ने लोहा और प्लास्टिक फाइबर के टुकुडों से पारदर्शी कंक्रीट विक्सित की है जिससे बनने वाली इमारतों में सूरी की केरने दिवारों से चछन कर अंदर आ सकेंगी इसका इजाद कानपूर के हाई कोर्ट बटलर टेकनिकल यूनिवरस्टी के एमटेक कोर्स के सिविल इंजीनिरिंग के चात रामाश बाजपेने किया है बता जा रहा है कि इस कंक्रीट से बनने वाली दिवारों से करीब 30% तक धूप कमरे के अंदर आ पाएगी जिससे कमरा दिन में खूब रोशन रहेगा हाला कि इन दिवारों से होकर मात्र रोशनी ही अंदर आएगी सूरी की रोशनी से उत्पन गर्मी नहीं और इस कंक्रीट के प्रयोग से करीब 30% तक बिजली भी बचेगी रामाश का कहना है कि इस कंक्रीट से बनी दिवारों से सिर्फ सूरी की रोशनी अंदर आएगी हवा और पानी अंदर नहीं आएगा जिससे कमरे में सीडन और लीकेज की समस्या नहीं होगी शोद में रामाश का मार्क जर्शन करने वाले दीपकुमार सिंग ने कहा पारदर्शी कंक्रीट से बनाए गई दीवार में मात 1924 रुपय की लागत आएगी जबकि साधारन कंक्रीट से वैसी ही दीवार बनाने में 5800 रुपय का खड़ जाता है। इसका प्रयोग तेजी से बढ़ रहा है जबकि जापान और सिंगापूर में कहीं कहीं इससे प्रयोग में लाए जाता है। इससे कंक्रीट जादा टिकाओ हो जाती है और इससे बनने वाली इमार्दों की उम्र 50-100 साल तक अधिक हो जाती है। माता टीला बान से पानी छोड़े जाने पर हमीरपूर जिले के नदी किनारे बसे दरजुनों गां बार की चपेट में आने की आशंका जताई जा रही है। इसी बात को लेकर प्रशाशन द्वारा अलट जारी किया गया है। सदर कोतवाली हमीरपूर को निर्देश दिये के हैं कि बेत्वा नदी किनारे बसे सभी ग्राम्यूरों को सूचित कर अलट जारी किया जाए। साथ ही ग्रामियोडों से अन्रोद किया गया है कि नदी का जलिस्तर बढ़ रहा है अता आप अपने सभी ग्रामियोडों के साथ सुरक्षित इस्तानों पर रहे हैं तता ग्रामियोडों के चरवाहों को भी समझाया गया है कि वे अपने जानवर नदी के नारे ना ले जाएं पुलिस को सूचना मिली थी कि विधायक के घर और उनके दूसरे ठिकानों से हतियारों का मूमेंट किया जा रहा है। अनंत कभी नितीश के करीबी हुआ करते थे। विध 2005 में पहली बार जदियू के टिकट से चुनाव जीते। 2010 में भी विध जदियू के विधायक बने, 2015 के चुनाव से पहले हत्या के एक मामले में जेल जाना पड़ा। इस दौरान जदियू ने उन्हें पार्टी से निलंबित कर दिया। जेल से ही एनंत सिंग के चुनाव लडाओ निर्दली विधायक बने। खबरों में अभी के लिए फिलाल बस इतना ही, बने रहें कभीर न्यूस के साथ, नमस्कार।